इंडियन माउंटेड पुलिस पहुंची, ये साउथ सरे में इसका घर था, वहां पे उसने देखा कि कोई कोई इंजरीज नहीं थी। इंजरीज होंगी कैसे? क्योंकि एक फरवरी की सुबह सुबह यानी कि रात में एक बज के इक्कीस मिनट पे ये गोलियां चली थी।
कि अमेरिकन साइड ये कह रही है कि जब तक पन्नू के केस के अंदर इंडियन साइड जो है वो मीनिंगफुल इन्वेस्टिगेशन में हेल्प आउट नहीं करती, हम इस केस को नहीं लेके चलेंगे।
उसका नाम है सिमरनजीत सिंह और ये निज्जर का खास था। इसके घर पे किसी ने गोलियां चलाई। अब ये आरोप लगा रहे हैं कि गोली इंडिया ने चलाई।
इस फैक्ट चेक में लिखा गया कि द वायर में छपे झूठे आर्टिकल में यह दावा किया जा रहा है कि अमेरिका ने भारत की को होने वाली ड्रोन सप्लाई रोक दी है। सच्चाई यह है कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भारत को इकतीस M Q nine B drones देने की मंजूरी दे दी है।
पन्नू साहब की सिचुएशन सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि पन्नू साहब का खालिस्तान ये सारे इसके साथ रिलेशनशिप क्या है। पन्नू साहब एक इमिग्रेशन लॉयर है, उनके पास दो नेशनैलिटियां हैं, अमेरिका और कनाडा की। और दूसरा ये जलसे निकालना खालिस्तान के लिए, ये उनके कारोबार का हिस्सा था, उनकी दुकान का हिस्सा था ये।
जरूरत है मुसलमानों को दे, हमें क्यों नहीं देता वो? बांग्लादेश को क्यों नहीं देता?
सऊदीया को दे, बांग्लादेश को देता है, अफगानिस्तान को देता है, क्यों नहीं देता?
नहीं देता, नहीं देता, नहीं देता, बांग्लादेश को नहीं देता।
बांग्लादेश है भी उनके गुण गाता है।
नहीं नहीं, वो उसकी वजह है क्योंकि बांग्लादेश उन्होंने बनवाया है।
और बांग्लादेश के अंदर इन्वेस्टमेंट्स भी भारत बहुत कर रहा है।
मैं वही कह रहा हूँ, pakistan भी कर रहा है, pakistan नवाज शरीफ है, इनके सारी फैक्ट्री वहाँ पूरे पाक-, आधे pakistan का वहाँ पैसा ट्रांसफर हो चुका है। ये बात नहीं है।
नहीं, वो डर के हमारी इंडस्ट्रीज बांग्लादेश भाग गई, हमने खुद उनको कुछ नहीं दिया।
मैं।
तुर्की भी कह रहा है कि भाई रशिया वो जा सकते हैं फ्री वीज़ा एंट्री के साथ, और भी बहुत सारी कंट्रीज है जहाँ पर फ्री वीज़ा एंट्री पर उनको मिल जाती है और दूसरी कंट्रीज उनको वेलकम करती है। अभी दुबई ने भी हमारे वीज़े बैन किए हुए हैं, दुबई भी हमें एक्सेप्ट नहीं कर रहा। सऊदी अरेबिया ने हमें लेटर भेजा कि आपके पाकिस्तानी यहाँ पर आकर अब क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं।
बस एक बात तो याद रखना, अगर इंडिया चलाएगा ना तो बचोगे नहीं। लेकिन, अ, क्योंकि आप लोग, अ, आरोप लगा लेते हो और आराम से लगा लेते हो, आप तो झूठ बोलने में एक्सपर्ट हो ना, तो आपने बोला रॉयल
सो ये एक इतना बड़ा इशू इम्पॉसिबल है कि अमेरिका और भारत के रिलेशनशिप को के ऊपर क्रैक इस वजह से आया हो। इट इज इम्पॉसिबल। मेरा ज़हन ये नहीं मान सकता बिल्कुल।
क्या कहना चाहेंगे, एज अ कौम हम करप्ट हैं, क्या कहना चाहेंगे? क्या हम अपने कौम को इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं? बाहर जाकर मैं कोई गलत काम करूंगा इंडिविजुअली तौर पर तो मैं अपने मुल्क को बदनाम कर रहा हूँ, क्या ये सही चीज़ें हैं?
इकानमी 2025 तक 7% पे जाएगी। फिर उसके बाद भारत के जो डिस्ट्रॉयर हैं, इनके जो शिप्स हैं, जिस तरीके से रेड सी के अंदर वो बिहेव कर रहे हैं, they are behaving like America.
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए bell icon जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।
कि अमेरिकन साइड ये कह रही है कि जब तक पन्नू के केस के अंदर इंडियन साइड जो है वो मीनिंगफुल इन्वेस्टिगेशन में हेल्प आउट नहीं करती, हम इस केस को नहीं लेके चलेंगे। और आपको याद होगा इस हवाले से तारड़ साहब, जो इंडियन ओरिजिन के कांग्रेसमैन हैं उनको भी कांग्रेस में ब्रीफिंग दी गई थी और सुनने में आया कांग्रेस ने ही इसको रोक लिया है। How do you see this is a serious development? अमूमन इंडिया, अमेरिका जो है वो इंडिया को नो नहीं करता, हर चीज के दरवाजे खोले हुए थे उन्होंने, लेकिन इस चीज को आप कैसे देखते हैं? क्या अमेरिका लॉन्ग टर्म इन ड्रोन्स की सप्लाई को ये रोक सकता है या कि ये एक टैक्टिक है? What is your reading? आप कांग्रेसमैन, आपके बहुत सारे कांग्रेसमैन आपके दोस्त भी हैं, आप उनसे मिलते भी हैं, आप कांग्रेस के सारे ऑपरेशन को समझते भी हैं, आप कैसे देखते हैं इस चीज को?
चीमा साहब, दर हकीकत ये पन्नू का जो केस है ये खासकर, अ, मैं, अ, मैं खास, I am here since long time और लीगल कम्युनिटी से मेरा रिलेशनशिप भी है, मेरी तरबियत भी as a legal, uh, law degree भी मेरे पास है यहाँ से, लेकिन it's not a, something else is, is behind this all of it. ये it's not a big deal. Pannu साहब की सिचुएशन सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि पन्नू साहब का खालिस्तान ये सारे इसके साथ रिलेशनशिप क्या है। पन्नू साहब एक इमिग्रेशन लॉयर है, उनके पास दो नेशनैलिटियां हैं, अमेरिका और कनाडा की। और दूसरा ये जलसे निकालना खालिस्तान के लिए, ये उनके कारोबार का हिस्सा था, उनकी दुकान का हिस्सा था ये, क्योंकि, अ, उनके ज्यादातर जो केसेस थे सिखों के वो करते थे एज ए पॉलिटिकल असाइली, तो वो उनको ये सूट करता था सारा। जिस तरह कहते हैं ना कि it was a marketing campaign of his law firm, that's, that's exactly you can say. So ये एक इतना बड़ा इशू इम्पॉसिबल है कि अमेरिका और भारत के रिलेशनशिप को के ऊपर क्रैक इस वजह से आया हो। It is impossible, मेरा ज़हन ये नहीं मान सकता बिल्कुल, अ, क्योंकि इसके पीछे, अ, रिलेशनशिप बनते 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 हैं, ऐसे नहीं बन जाते। और दूसरा इस वक्त भारत की जो मेरी नजर में मैं समझता हूं, जो मैं पहले भी एक दो दफा इस चीज का मैं, अ, बता चुका हूं आपको कि वॉशिंगटन डीसी के अंदर एक कंसर्न मौजूद है, बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस ऑफ इंडियन डायस्पोरा और भारत का उभरती हुई इकोनॉमी, भारत का मसल फ्लेक्स करना, भारत का कॉन्फिडेंस शो करना अपने रीजन में, भारत का नारा स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, ये वेस्टर्न जो पावर्स हैं उनको ये पसंद नहीं है।
ये बिल्कुल उनको पसंद नहीं है। इनको आदत पड़ चुकी है डिक्टेशन देने की, इनको आदत बन चुकी है कि लोग सरनगू होकर इनके पीछे पीछे चलें। अमेरिकन एम्बेसडर जहां भी हो वो एक्ट लाइक वॉइस राय करे, ये इनको
अमेरिका ने कोई स्टेटमेंट जारी किया इस डील के बारे में? क्या भारत को कोई लेटर भेजा उसने? बाइडन गवर्नमेंट ने कहीं कोई बयान दिया? जी नहीं। यह खबर आई एक इंडियन न्यूज पोर्टल पर पब्लिश हुए एक आर्टिकल से, द वायर। ये है वो न्यूज पोर्टल, इसके बारे में तो आप सब जानते ही हैं। और ये है वो आर्टिकल जिसकी वजह से ये पूरा बखेड़ा खड़ा हुआ। हेडिंग देखिए, US blocks 3 billion dollar drone sale to India until meaningful investigation of Pannun assassination conspiracy. यानी अमेरिका ने 3 बिलियन डॉलर की जो ड्रोन डील थी वो तब तक के लिए रोक दी जब तक कि पन्नू की हत्या की साजिश की जांच ठीक से नहीं हो जाती। नीचे पन्नू, ड्रोन और डॉलर की तस्वीर भी लगाई गई है। 31 जनवरी को द वायर में अजय शुक्ला का लिखा यह आर्टिकल पब्लिश हुआ। आर्टिकल के पहले पैराग्राफ में ही साफ-साफ लिखा हुआ था कि अमेरिकी गवर्नमेंट ने 31 M Q nine B drone की डिलीवरी रोक दी है। अमेरिका चाहता है कि नई दिल्ली पन्नू मामले में सही जांच करे। यह खबर भारत के ग्लोबल पोजीशन पर एक दाग लगा रही थी, भारत को सवालों के घेरे में खड़ा कर रही थी। एक तरह से यह खबर बता रही थी कि अमेरिका ने पन्नू असैसिनेशन कॉन्स्पिरेसी के लिए भारत को जिम्मेदार ठहरा दिया है। लेकिन ठीक एक ही दिन बाद इस खबर की धज्जियां उड़ गईं, प्रोपेगेंडा की पोल खुल गई। भारत सरकार की नोडल एजेंसी पीआईबी यानी प्रेस एंड इंफॉर्मेशन ब्यूरो ने इस खबर को झूठा करार दिया। पीआईबी फैक्ट चेक का एक्स हैंडल है, इस पर भारत सरकार से जुड़ी झूठी खबरों और अफवाहों की सच्चाई बताई जाती है। पीआईबी फैक्ट चेक ने साफ-साफ लिखा, दिस क्लेम इज फेक, ये यानी ये दावा झूठा है। इस फैक्ट चेक में लिखा गया कि द वायर में छपे झूठे आर्टिकल में यह दावा किया जा रहा है कि अमेरिका ने भारत की को होने वाली ड्रोन सप्लाई रोक दी है। सच्चाई यह है कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भारत को 31 M Q nine B drones देने की मंजूरी दे दी है। अब पीआईबी फैक्ट चेक के इस ट्वीट और द वायर में छपी इस खबर की असलियत जो है तो देश और दुनिया के सामने आ चुकी है। प्रोपेगेंडा झूठा साबित हो गया अजय शुक्ला जी, और द वायर बंद कर दो ऐसा काम करने। लेकिन अभी इस खबर की, एक्चुअली इसे खबर कहना भी गलत है, इसे प्रोपेगेंडा कहना ज्यादा सही है। तो अभी इस प्रोपेगेंडा की और धज्जियां उड़ने बाकी थी।